तो आज जो है मैं आपके साथ इस वीडियो में सेहर करने वाली हूँ आलू और पालक की रेस्पी जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सारी तयारी कर लिया यहाँ पे तो यह देखिए मैं पेश्ट बनाने के लिए ले ली हूँ प्याज टमाटर हरी मिर्च और लहसन इसको जो अब ही है मिक्सी में पीस लूँगी और यहां पे मैंने आलू और पालक को भी मैं पीस लूँगी चलिए पहले यह सब कर लेते उसके बार मिलते आपसे यह देखिए मैंने यहाँ पे जो है प्याज टमाटर और हरी मिर्च लहसन का पेश्ट बना लिया है इसमें अधरक भी लिए ओंगी हो गया चलिए यह चलिए अब कजै कराई गर्म होने देते हैं तो चलिए ऊचकी है तो कराई हो चुकी है कर आप्ण कार मात बनें इसमैं टेल की दालें गे देल कि अ मैंने सरसो प्ली यूज करा है आप जो यूज करतेStud kein डे उइल छ्वाड़ाउ सरउ कर में अब तेल गर्म होने के बाद जो है मैं जो है उसमें डालूंगी थोड़ा ख़ड़ा मसाला सुखी लाल मिर्च जीरा तेज पत्ता और हीम इसमें जो है डाल देंगे और गैस थोड़ा तेज कर देंगे डालते वक्त मैंने गैस लोग कर दिया था अब यह देखिए जीरा चटक चुका है अब जो है इसमें डालेंगे जो पेस्ट बनाया है मैंने टमाटर का वो डालूंगी और गैस जो है कम कर देंगे हम डालते बद यह डाल देंगे इसके बाद हम इसको फुरा सा चला देंगे अब जो है थोड़ा सा तेज कर देंगे अब हम इसको ऐसी पांस मिनट तक बूनते रहेंगे जब तक यह तेज खोड़ना देंगे यहां पर टमाटर का पेस्ट जो है बून चुका है अब जो है अब इसमें मैं डालूंगी खड़ा मसाला ने कूट जो है थोड़ा सा धनिय का और फट्री नमक देघा पाउड़र लाल-मिर्ट कोडर हल्दी नमक आप है कि देखिए यहां पर जो है मैं दनिया पाउड़र और लाल-मिर्ट कोडर नमक और हल्दी डाल ज्विसमें अब हम इसको अच्छे सिचल देंगे इसको भी जो है 5-10 मिनट हम करिभ तर भूनें पूरे और तेल जो है उपर आ चुका है तो अब जो है हम इसमें डाल देंगे पालक और आलू यह पालक आलू मैंने डाल दिया है अब हम इसको अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे और गैस जो हम तेज कर देंगे इसको ढ़कती हूं गैस को कर देंगे थोड़ा कम इसको भूनने देंगे अच्छे से तो यहां पर मसालेक साथ पाला कालू अच्छे से भून गया है अब जो है हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी पानी अब इसको अच्छे से मिक्स करके दख देंगे पास मिनट के लिए तो यह देखिए सबजी बन के त्यार हो चुका है अब जो है हम जल्दी जल्दी गरम-गरम सबको पड़ोस देंगे क्योंकि सबको भूख लगी हुई है झाल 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 झाल